नमस्कार, आप देख रहे हैं RK Dangi चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश में जो शासकीय और प्राइवेट आईटीआई है उनमें एडमिशन की प्रक्रिया जारी है। आज जो है तीसरी जो चयन सूची है उस पर प्रवेश लेने की अंतिम तिथि है। आज आपको प्रवेश लेना होगा और आपको आज ही के आज प्रशिक्षण शुल्क जमा करना होगा, तभी आपका प्रवेश मान्य होगा या कंफर्म होगा। और इस राउंड के ख़त्म होते ही आगे की जो जिनका नाम अभी तक नहीं आया या जिन्होंने पहले चॉइस फिलिंग नहीं करवा पाए हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज़रूरी है। तो आपके साथ ही कोई भी जो आईटीआई करना चाहते हैं इस वर्ष और उनका नाम नहीं आया है या किसी कारण से उनका अभी तक मेरिट सूची में नाम नहीं आया है, तो उन तक ये वीडियो अभी आप ज़रूर शेयर कर दें, जिससे कि वो भी सही जानकारी सही समय पर लेके और कम से कम आगे के राउंड जो हैं उनमें सावधानी पूर्वक चॉइस फिलिंग करके वो अपना एडमिशन आईटीआई में करवा सकें। चलिए, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हम लगातार सही समय पर सही अपडेट देते रहते हैं, इसके लिए आपको बेल आइकन को प्रेस कर दें। चलिए, जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें मैं आपको बताऊंगा जो ये राउंड है इसी का एक है, ये देखो अंतिम प्रक्रिया है 6 सितंबर तक। ये थर्ड राउंड बोल सकते हैं या तीसरी मेरिट सूची है। इसके अलावा उन्होंने ये बोला है कि जो <clears throat> आवेदकों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया भी चल रही है, नए जिनको अभी तक आईटीआई में रजिस्ट्रेशन नहीं किया वो 15 सितंबर तक रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और आगामी चरणों में मतलब कि ये <clears throat> तीसरे राउंड के बाद आपका जो चौथा राउंड है उसके लिए चॉइस फिलिंग कब से प्रारंभ होगी वो भी हम बताएंगे इसमें। अभी ये समय सारणी है। चलिए मैं आपको प्रवेश विवरणी का पहले चलता हूँ। देखिएगा, अब देखिए संस्था स्तर पर प्रवेश है, ये चौदहवा जो पॉइंट है ये आप समझ लीजिए अच्छे से। देखिएगा, तीन चयन सूचियों को जारी करने के उपरांत क्या रहता है, जब तीन सूची मतलब ये आज जो अंतिम या तीसरी सूची का एडमिशन चल रहा है इसके बाद की जितने भी जो चॉइस फिलिंग होगी वो संस्था स्तर की चॉइस फिलिंग होगी। यहाँ तक कि अगर इस विवरणिका के अनुसार सब चीज़ होती है तो अब आपको जो चॉइस फिलिंग करनी रहेगी वो किसी एक संस्था के सारे ट्रेड ही आप चॉइस कर सकती हैं। जैसे कि आप अगर भोपाल का कोई एक आईटीआई ही चुन पाएंगे अगर भोपाल में रहते हैं, या मान लेते हैं अपने विदिशा के अंदर चार आईटीआई हैं उनमें से किसी एक आईटीआई के सारे ट्रेड, जैसे मान लेते हैं आपने गंज बासौदा आईटीआई को चुना चॉइस फिलिंग के लिए, फिर गंज बासौदा के अंदर जितने भी ट्रेड हैं इलेक्ट्रीशियन, फिटर, स्टेनो, हिंदी, कोपा, वेल्डर, ट्रैक्टर, ये सारे के सारे ट्रेडों की आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। एक से ज़्यादा संस्था आप चॉइस नहीं कर सकते हैं। ये आगे का जो चौथा राउंड होगा उसमें ऐसा होने वाला है। अब आप देखिएगा जो चौथा और पांचवा राउंड है, इसके अलावा राज्य के बाहर के जो आवेदक हैं, मध्य प्रदेश से बाहर के आवेदक, तो वो ओपन राउंड में ही रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उनको क्या करना रहता है, री रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। अब री रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आप देखिए, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई है फॉर्म भरने में, या मेरिट में नाम आ गया जिसने अपनी कास्ट गलत लिख दी, या जिनसे मेरिट प्रभावित होती है वो फील्ड। अब मेरिट प्रभावित होने वाले फील्ड इन्होंने दिए हुए हैं, आपके परसेंटेज हो सकते हैं, विशेष श्रेणी हो सकती है, आपका हॉरिजॉन्टल कैटेगरी, हॉरिजॉन्टल कैटेगरी आपने मेल को फीमेल कर दिया, जन्म तिथि हो सकती है, जिला आदि से संबंधित अगर गलत जानकारी आपने भर दी है तो ऐसे आवेदक को इन्होंने ऐसा बोला है कि फिर से अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं या रजिस्ट्रेशन में त्रुटि सुधार कर सकते हैं, ये उन्होंने दोनों चीज़ें बोल दी हैं। अब होगा क्या नई, अब इसमें देखिएगा आप चौथी जो मेरिट सूची आएगी उसका मैं आपको बता देता हूँ, उसके अंदर कौन आएगा। नवीन चॉइस फिलिंग से जिन्होंने नवीन चॉइस फिलिंग की या पूर्व के रजिस्ट्रेशन, दोनों टाइप के आप रजिस्ट्रेशन मान लो, आठ अगस्त के पहले के रजिस्ट्रेशन और पंद्रह सितंबर तक जो रजिस्ट्रेशन होंगे वो रजिस्ट्रेशन। इसका मतलब जो चौथी सूची है वो पंद्रह सितंबर के बाद ही आएगी, बीस सितंबर तक आ सकती है। और चॉइस फिलिंग है आठ सितंबर या नौ से चालू हो जाएगी तीसरे राउंड समाप्त होने के बाद। इसमें देखिएगा जो पूर्व के रजिस्ट्रेशन है, यहाँ आप अच्छे से समझ लीजिए, अगर पहले से आपका रजिस्ट्रेशन है तो आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता नहीं है। चॉइस फिलिंग ज़रूर आप फिर से कर दें संस्था लेवल की, या फिर आपकी जो भी चॉइस फिलिंग से रिलेटेड कुछ और भी अपडेट आएगा तो हम वीडियो में दे देंगे। पांचवी सूची फिर जो बच जाएंगे स्थान, फिर फिर छठवीं सूची जारी कर दी जाएगी। अब जो सातवीं सूची रहेगी ओपन राउंड, इसमें मध्य प्रदेश से बाहर के आवेदक भी पंजीयन या उपस्थिति <clears throat> की जाएगी और उसके अनुसार उनको एडमिशन दिया जाएगा। तो <clears throat> इस वीडियो में हमने आपको बता दिया कि आगे आने वाले राउंड में आपको क्या एक्टिविटी कंप्लीट करना है, किस तरीके से आपको सतर्क रहना है। मतलब आठ सितंबर से चॉइस फिलिंग चालू हो जाएगी, फोर्थ राउंड की या फोर्थ मेरिट सूची पंद्रह सितंबर के बाद आएगी। दोबारा से रजिस्ट्रेशन होता नहीं है, त्रुटि सुधार हो जाता है। अगर आप चाहते हैं आपकी बहुत सारी जानकारी गलत हो गई तो री रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस इस बार स्टार्ट किया है। और एक बार आपने आईटीआई में अभी जो ये अंतिम मौका है, अगर आपका किसी आईटीआई में नाम आया है, मनपसंद ट्रेड मिला है, तो आज ही के आज आप जाके एडमिशन ले लें। आगे के राउंड में फिर क्या आता है, क्या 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 समस्याएं आती हैं वो फिर आगे की हैं। चलिए आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat>